अधर प्रतला विधान सभा के गदपूरी में लगाए जा रहे टोल टेक्स को लेकर लगातार विरोध के स्वर तेज हो रहे हैं जिसे लेकर पूर विदायक पंडित टेक्चंद शर्मा ने अपने कार्याले पर एक बैठक की इसमें पूरे मसले को लेकर चर्चा हुई और इस साथ कि गई है और इस बैठक मे क्या कुछ फैसला लिया गया है उसको लेकर हम बात करने हमारे साथ मॉजूद हैै और फृव इधायक साथम का सर्व समति से फैस्रा लिया गया है कि आने वाली चोधे तारी को गदपुरी टोल पिलाजा पर एक सर्व दलिये महा पंचायत बुलाई जाएगी जिसमें सभी दलों के नेताओं को बुलाई जाएगा क्योंकि यह समिश्या सब की है यह इसमें कोई राजनिती नहीं है आज कोई भी नेता कहे यह राजनितिक मंच नहीं है सर्व दलिये बुला करके सब को कहा जाएगा कि यह हमारे बीच में जो समिश्या है जिस तरीके से हमारे यह चंडीगड की जब बात आती है तो कांग्रेस बीजेपी इनलो जजबा सम्मिल करके यह कहते कि तब भी हरियान सब एक होता है हमने भी चंगर्श किया था यमना के पानी के बारे में तो उस समय पर दक्षनी अर्याना के जितने वी विढ़ाएक थे मेरे साथ में मायने करन सिंग दलाल जी से लेकर के के के-षिंख से लेकर K Anday बांजी से लेकर के सभी साथ ही 14 के 14 विदायक मानने नितिन गडगरीजी से मिले थे कि हमारे लिए ये वाकई एक नासूर है इसी तरीके से आज ये विशे बनता है पलवल और फरीदाबाद के विदायकों के लिए उनसे मैं अपील करूंगा कि वो सभी आकर के इसमें अपने पार्टी से सम्मंदित हों बिलकुल हम इस चीज में कोई दोराय नहीं है यह मेरा निजी मेटर नहीं है यह इलाके की लड़ाई है यह सभी संस्थाओं की लड़ाई है यह सभी वकील भाईयों की लड़ाई है हमारे मजदूरों की लड़ाई है हमारे किसानों की लड़ाई को परिशानी का सामना ना करना पड़े फरी दवासे खवरफास न्यूज के लिए मुकैश राजपूर